आइए आज हम आपको computer RAM DDR1, DDR2, DDR3 और DDR4 को नोच की मदद से आइडेंटिफिकेशन करना बताएंगे। जैसा कि देखिए दोस्त, DDR1 इसके अंदर क्या होता है, लेफ्ट साइड में कोई पिन की गैपिंग नहीं होती है और राइट साइड में एक पिन का गैप होता है दोस्त। और हमेशा जो नोच होता है वो राइट साइड की तरफ ही होता है। जैसे अगर फ्रंट में आप खड़े हैं तो RAM का राइट साइड में रहेगा, तो DDR1 है दोस्त। DDR2 के अंदर क्या होता है दोस्त, मिडिल में नोच होता है और दोनों साइड एक एक पिन का गैप होता है। और DDR3 में क्या होता है दोस्त, लेफ्ट साइड का नोच होगा और को एक पिन का गैप राइट साइड से होगा। DDR4 में दोस्त राइट साइड का नोच होगा और लेफ्ट साइड में दो पिन का गैप होगा। तो जैसा कि आप देखें पिक्चर से देख के आप RAM को पहचान सकते हैं दोस्त कि DDR1 है या DDR2 है या DDR3 है, नोच की मदद से।